फाइनेंस से लोन लेने वालों लोगों के लिए एक बड़ी राहत भरी खबर है। पटना हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण फैसला देते हुए कहा है कि अगर कोई व्यक्ति गाड़ी खरीदने के लिए फाइनेंस कंपनी से लोन लेता है और लोन किस्त समय पर चुकाने में असमर्थ होता है तो फाइनेंस कंपनी का वसूली एजेंट के जरिए गाड़ी को जब्त करना गैर कानूनी है। हाईकोर्ट ने कहा है कि बहुत मामले में देखा गया है कि अगर कोई व्यक्ति फाइनेंस कंपनी से लोन पर गाड़ी लेता है और वह उसकी किस्त समय पर नहीं चुका पाता है तो फाइनेंस कंपनी के दबंग जबरन उस व्यक्ति से उसकी गाड़ी को जब्त कर लेते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। और इसलिए कोर्ट ने अब फाइनेंस कंपनी और बैंकों पर जुर्माना लगाया है। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि अगर किसी बैंक या फाइनेंस कंपनी के रिकवरी एजेंट लोन की ईएमआई नहीं चुकाने की स्थिति में है तो उनसे जबरन किसी व्यक्ति से गाड़ी जब्त करते हैं तो उसके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जानी चाहिए और कार्रवाई होनी चाहिए। जस्टिस राजीव रंजन प्रसाद के सिंगल बेंच ने इस मामले से जुड़ी जो है याचिकाकर्ताओं पर सुनवाई करते हुए फैसला सुनाया है। बैंक और फाइनेंस कंपनियों के द्वारा लोन नहीं चुका पाने की स्थिति में उनके रिकवरी एजेंट अब जबरन गाड़ी को जब्त नहीं कर पाएंगे और ऐसे रिकवरी एजेंट के खिलाफ अब एफआईआर दर्ज करने के बाद जिला में पुलिस अधीक्षक यह सुनिश्चित करेंगे कि ऐसे दबंग वसूली एजेंटों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। वहीं पटना हाई कोर्ट ने जो है पहला पूर्ण फैसला 19 मई को यह आया। अपने फैसले में कोर्ट ने कहा है कि वसूली एजेंटों के द्वारा जबरन गाड़ी जब्त करना संविधान की जीवन और आजीविका के मौलिक अधिकार का उल्लंघन है उल्लंघन है। जस्टिस राजीव रंजन प्रसाद के सिंगल बेंच ने इस मामले से जुड़ी कई याचिकाकर्ताओं पर जो है सुनवाई करते हुए फैसला सुनाया है। आपको बताते चलें कि अब जो फाइनेंस से गाड़ी लेते हैं, अब उनका जो गाड़ी एजेंट जो है वो नहीं ले पाएंगे। लगातार ऐसा देखा जाता था कि फाइनेंस कंपनी के वसूली एजेंट जो हैं लोन नहीं चुकाने पर गाड़ी को जब्त कर लेते थे, तो कहीं ना कहीं अब हाईकोर्ट ने एक बड़ा फैसला जो है सुनाया है। इस तरीके का तमाम अपडेट्स के लिए NBC24 के साथ बने रहें। बहरहाल आपको बताते चलें कि बैंक का जो फाइनेंस, अब जितनी भी बैंक हो या फाइनेंस कंपनी हो, अब वो आपका गाड़ी जो है वो नहीं ले पाएंगे। अगर आप लोन पर गाड़ी लेते हैं, फाइनेंस से गाड़ी लेते हैं, तो गाड़ी जिस तरीके से लगातार आपकी छीन ली जाती थी, रोड पर दबंग जो वसूली एजेंट होते थे उस गाड़ी को जो है उठा लेते थे, तो कहीं ना कहीं अब एक हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। तो इस वक्त की आपको हम बड़ी खबर बता रहे थे, लगातार अपडेट देते रहेंगे। शुक्रिया।